हरे कृष्णा, आज हम भगवत गीता के अनुसार धर्म क्या होता है उसके बारे में जानेंगे। गीता में ये जो तीन मुख्य श्लोक जो लोग समझ जाएँगे वो धर्म की लड़ाई करना बंद कर देंगे। इस धर्म की लड़ाई हर जगह पर हो रही है। आज हर समुदाय अपने अपने धर्म को बचाने की बात करता है। एक बार जान तो लो ये धर्म क्या होता है। यदि कोई भी व्यक्ति यदि गीता को पढ़ ले, गीता को समझ ले, तो उसे पता चल जाएगा कि धर्म होता क्या है। आज मैं आपको बताऊँगा कि धर्म गीता के अनुसार होता क्या है, किंतु उसके पहले हम कुछ श्लोकों को देखते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं चौथे अध्याय के सातवें श्लोक में कहा है, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। भगवान श्री कृष्ण ने चौथे अध्याय के ही आठवें श्लोक में कहा है, परित्राणाय साधूनाम विनाशाय च दुष्कृताम धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। और भगवान श्री कृष्ण ने ही अठारहवें अध्याय के छाछठवें श्लोक में कहा है, सर्वधर्मान परित्याजया मम एकम शरणं व्रज अहम तम सर्व पापाभ्यो मोक्षाश्यामि च शुच। ये भगवान कह रहे हैं। अब ये जो तीन मुख्य श्लोक है गीता में, ये जो तीन मुख्य श्लोक जो लोग समझ जाएँगे वो धर्म की लड़ाई करना बंद कर देंगे। जो गीता है, जो भगवत गीता है, वो स्वयं धर्म इस शब्द से शुरू होता है। पहला श्लोक जो है गीता का, धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र सामवेत युयुत्सव मामकः पांडवस्यैव किम कुर्वता संजय। ये धृतराष्ट्र कह रहे हैं संजय को। धृतराष्ट्र के अनुसार वो धर्म कुछ और है, लेकिन गीता के अनुसार ये धर्म वो है जो हमें पालन करना है। गीता में हमें यह सिखाया जाता है कि धर्म कैसे पालन किया जाता है, किस धर्म का पालन किया जाता है, कर्म क्या है, कर्म फल क्या है। कर्म ही सबसे श्रेष्ठ है, हमें कर्म करना चाहिए, फल की चिंता नहीं करनी चाहिए। धर्म को हमें पालन करना है। किंतु यहाँ पर ऐसे ऐसे लोग पैदा हो गए हैं जो धर्म की रक्षा करने आ जाते हैं आजकल। जिन्हें धर्म के बारे में कुछ पता नहीं है वो लोग धर्म की रक्षा कर रहे हैं। अरे यदि आप धर्म की रक्षा कर रहे हो तो आप जान लो कि गीता में स्वयं श्री कृष्ण ने कहा है कि धर्म संस्थापनार्थाय संभवामी युगे युगे। भगवान ने स्वयं कहा है कि जब जब धर्म की हानि होगी मैं मैं यानी स्वयं श्री कृष्ण बार बार जन्म लेंगे और धर्म की रक्षा करेंगे। जब श्री कृष्ण कह रहे हैं वो धर्म की रक्षा करेंगे तो हम कौन होते धर्म की रक्षा करने वाले? उन्होंने तो सिर्फ इतना कहा है गीता में कि तुम धर्म का पालन करो। ये श्री कृष्ण की वाणी है, ये श्री कृष्ण कहना चाहते। किंतु आज क्या हो रहा है हमारे समाज में? जो धर्म है हम उसे जानते हैं ही नहीं। हमारा कर्म केवल धर्म का पालन करना है। धर्म की रक्षा तो भगवान स्वयं आकर धरती पर बार बार करेंगे। और इतना जानने के बाद भी यदि कोई चुनौती दे रहा है और यदि कोई कहता है नहीं हमें धर्म की रक्षा करनी चाहिए, हम धर्म की रक्षा करेंगे, तो वो मैं उन्हें बता देता हूं कि आप गीता को नहीं मानते हो, आप गीता को मानते हो तो भगवान श्री कृष्ण ने जो उपदेश दिया है उस उपदेश को तुम नहीं मान रहे हो। या तो फिर एक कारण हो सकता है कि तुम स्वयं भगवान श्री कृष्ण बनना चाहते हो, क्योंकि धर्म की रक्षा केवल भगवान कर सकते हैं। हमारी इतनी औकात नहीं कि हम धर्म की रक्षा करें, हम तो धर्म का पालन कर ले, ये बहुत बड़ी बात है। अरे हमारे रोज के दिनचर्या में, रोज के दिनचर्या में हम एक बार भी धर्म की पालन करते हैं क्या? बड़े आए हम धर्म की रक्षा करने वाले, हमें पता भी है धर्म क्या होता है। अरे धर्म जैसा महान शब्द जो धर्म, जिसको कोई, जो आज धर्म को तो बांट दिया गया है, न जाने कई समुदायों में धर्म को बांट दिया है। अरे धर्म तो एक ही है, इंसानियत का धर्म। और भगवान स्वयं कह रहे हैं अठारहवें अध्याय के छाछठवें श्लोक में, फिर अंत में भगवान स्वयं कह रहे हैं कि सर्वधर्मान परित्याजय मम एकम शरणम व्रज। मतलब भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं कि सभी धर्मों का परित्याग करो। और मैं एक बार बता दूं आपको कि गीता में आज से पांच हजार वर्ष पूर्व जब भगवान कह रहे थे सर्वधर्मान परित्याजय, इसका मतलब ये नहीं है कि ये धर्म परित्याग करो, वो उस समय वो सब धर्म नहीं था जो आज चल रहा है। मैं उन सब का नाम नहीं लूंगा। जो आज जो धर्म की लड़ाई चल रही वो सब धर्म उस समय नहीं था। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं मातृ धर्म, पितृ धर्म, ये धर्म, वो धर्म, ऐसे बहुत सारे धर्म मनुष्य के जीवन में आते हैं, धर्म संकट आते हैं, उन सभी धर्मों का परित्याग करके। और परित्याग करना यानी ये नहीं कि माता को छोड़ दो, मातृ धर्म, मातृ धर्म छोड़ दे, मा, माता अपने पुत्र को छोड़ दे, पितृ धर्म पिता अपने पुत्र को छोड़ दे या पुत्र धर्म, ये नहीं है। इसका अर्थ है कि हर धर्म का पालन करते हुए, जैसे कि अगर हम माँ हैं तो हम अपने बच्चे की सेवा कर रहे हैं ये सोच के कि भगवान श्री कृष्ण की सेवा कर रहे हैं। एक एक पुत्र अपने पिता का जब सेवा कर रहे हैं पुत्र धर्म निभाने के लिए, तो वो ये सोचकर करे कि वो श्री कृष्ण की सेवा कर रहा है अपने पिता के रूप में। ये होता है सर्वधर्मान परित्याजया मम एकम शरणम व्रज। भगवान श्री कृष्ण के शरण में जाओ, वही एक शरणागत दे सकते हैं हमें। अहम तम सर्व पाप, हमारे सर्व पापों का नाश करने वाले हैं और हमें मोक्ष प्रदान करने वाले हैं। ऐसे भगवान श्री कृष्ण को मैं नमस्कार करता हूं। आशा करता हूं कि आज के बाद ये वीडियो देखने के बाद कुछ लोगों को तो समझ में आया होगा कि धर्म क्या होता है। गीता के ये तीन श्लोक जो है बहुत ही मुख्य है, जिससे हमें पता चलता है कि धर्म क्या है। हालांकि ये इतना आसान नहीं है लोगों को समझाना कि धर्म क्या है। धर्म की लड़ाई इतने जल्दी समाप्त नहीं होगी, लेकिन आपसे कृपया कर मैं विनती करता हूं कि इस वीडियो को दूर दूर तक पहुंचाए, कम से कम लोगों को समझ में तो आए कि धर्म होता क्या है। वो जिस धर्म के लिए लड़ रहे हैं वो धर्म एक बार जानने की तो कोशिश करे, एक बार गीता में आकर तो देखे, एक बार गीता को समझे तो कि धर्म होता क्या है। भगवान श्री कृष्ण बताए हैं गीता में कि धर्म क्या होता है और किस धर्म को पालन करना चाहिए और कैसे धर्म का पालन करना चाहिए। धर्म के लिए लड़ना नहीं चाहिए, धर्म को कोई हानि नहीं पहुंचा सकता, क्योंकि भगवान स्वयं उसकी रक्षा करते हैं और बार बार रक्षा करते रहेंगे। आशा करता हूं कि आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा कि धर्म क्या होता है।
अब आगे हम जानेंगे कि गीता में और भी जो मूल रहस्य है, जो छुपे हुए बहुत सारे मीठे मीठे मधुर वचन है श्री कृष्ण के, वो हम जानने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद। राधे राधे।